हेलो दोस्तों, राधे राधे। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ सीता जी का जन्म उत्सव के बारे में। सीता नवमी, सीत इस दिन सीता जी का जन्म हुआ था। यह है वैशाख मास शुक्ल पक्ष नवमी तिथि के दिन। इस दिन सीता जी का जन्म हुआ था जनकपुर में, मिथिला क्षेत्र में, जो कि आज की डेट में मिथिला क्षेत्र में माना जाता है कि नवमी वाले दिन सीता जन्म उत्सव उस जानकी महल में जिसमें सीता जी का जन्म हुआ था, आज भी बहुत धूमधाम से उनका जन्मदिन मनाया जाता है। वो महल बहुत ही सुंदर है। जिसे भी मौका लगे इस दिन वहाँ जाकर उस महल का दर्शन जरूर करें। बहुत ही सुंदर महल है। वहाँ पर ऐसा लगता है जैसे साक्षात सीता जी, राम जी, लक्ष्मण जी, भरत, शत्रुघ्न और उनके माता पिता सब लोग आज भी वहाँ पर विराजित हैं और उनकी मूर्तियाँ बड़े ही सुंदर और अद्भुत हैं। देख करके बहुत ही अद्भुत लगता है। बड़े ही धूमधाम से सीता नवमी, सीता जी का जन्म दिन मनाया जाता है वहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से। ये वही जानकी मंदिर है जहाँ पर सीता जी का जन्म हुआ था। सीता जी की चार और बहनें थीं जिनका नाम था मांडवी, उर्मिला, श्रुतकीर्ति और माता सीता स्वयं। माता सीता चार बहनें थीं और प्रभु राम भी चार भाई थे। उन चार बहनों का ही विवाह इन चार भाइयों से हुआ है। विवाह उत्सव भी जनकपुर में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। बहुत सारे लोग जो कि मिथिला के हैं वो बहुत ही सुंदर सुंदर गाना गाते हैं और बहुत ही बढ़िया उत्सव मनाते हैं। इस दिन क्या करना चाहिए, यह हर कोई तो नहीं जा सकता उतनी दूर, तो आप अपने घर के आसपास जहाँ कहीं भी मंदिर हो, उस मंदिर में जहाँ राम, सीता, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न इनकी मूर्ति हो, वहाँ पर माता रानी को एक साड़ी चढ़ाएं, श्रृंगार का सामान चढ़ाएं, उन्हें बिंदी लगाएं, उन्हें जो भी आप चढ़ा कर सकती हैं चढ़ाएं और उन्हें एक गिफ्ट के रूप में जो भी दे सकती हैं दे। इस दिन ये कार्य जरूर करें। भगवान राम को भी चाहे कंगोछा ही दें चढ़ाएं, वो भी करें। उनके सेवक हैं हनुमान जी। फल और मिठाई का भोग भी लगाएं। कहीं ना जा पाएं तो अपने घर में ही मनाएं। यदि मंदिर गए हों तो श्रृंगार का सामान चढ़ाएं।
और भगवान राम को कुछ ना कुछ अर्पण करें, मिठाई का भोग लगाएं, फल, ऋतुफल जो भी हो उसका भोग लगाएं। और यदि आप बाहर ना जा पा रहे हो तो अपने घर में ही बड़ी ही प्रसन्नतापूर्वक माता रानी का जन्म उत्सव मनाएं। एक बहुत ही अच्छी बात है, राम जी का जन्म भी राम नवमी नवमी तिथि के ही दिन हुआ और माता सीता का भी जन्म नवमी तिथि के ही दिन हुआ। ये दोनों में बहुत ही समानता है। एक छोटा सा टोटका, चमत्कारी टोटका करें हनुमान जी के लिए, जो कि राम जी के सेवक हैं। इस दिन हनुमान जी को खुश करने के लिए एक छोटा सा उपाय करें, क्योंकि हनुमान जी बहुत ही प्रेम करते हैं प्रभु राम से, माता जानकी से, और माता जानकी ने भी उन्हें पुत्र स्वरूप माना है, उन्हें आशीर्वाद दिया है कि अष्ट सिद्ध नवनिधि के दाता, ऐसा आशीर्वाद दिया है माता जानकी ने हनुमान जी को। इसलिए हनुमान जी का एक छोटा सा उपाय जरूर करें। उपाय ये है कि भूना चना, भूना चना इस दिन जहाँ कहीं भी मंदिर में आसपास जहाँ कहीं भी बंदर हो उनको भूना चना डालें। कम से कम एक किलो सवा किलो भूना चना तो ज़रूर डालें। यदि आप इतना ना डाल पाएँ तो फिर 250 ग्राम डालें, लेकिन इससे कम ना डालें, इतना ज़रूर डालें। कहा, कहा जाता है, संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमत बलवीरा। क्योंकि इस दिन माता जानकी का जन्मदिन है और इस तिथि पर जो कोई भी हनुमान जी को इसका ये जो टोटका इसको करेगा तो उसको बहुत ही लाभ होगा, क्योंकि माता जानकी का, का आशीर्वाद प्राप्त है हनुमान जी को। इस दिन को सीता नवमी को बहुत ही अच्छे से मनाएं, सेलिब्रेट करें। आपके घर में संतान और धन का कभी कमी नहीं होगा। जो माता सीता का सीता नवमी मनाएगा उसके घर में संतान की कभी कमी नहीं होगी। इसी के साथ ही मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में। कृपया मेरे वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। मैं बहुत मेहनत से इस वीडियो को बनाती हूँ। कृपया मेरे चैनल को प्रमोट करें, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो इसे शेयर करें। और भी ज्ञानवर्धक बातें मैं आपको अपने चैनल के द्वारा, वीडियो के द्वारा देती रहूँगी। धन्यवाद।